नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Investment Fundaz में। दोस्तों Yasons Chemex Care Limited का आईपीओ आने वाला है, तो आज हम इस आईपीओ का फुल रिव्यू करने वाले हैं और लास्ट में ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर अवॉइड करना चाहिए। तो आप शुरुआत से लेकर अंत तक इस वीडियो पे बने रहना। तो दोस्तों कंपनी की बात करें तो कंपनी सब्सिडरी कंपनी है यश केमेक्स लिमिटेड। तो इसकी ये जो कंपनी है यश केमेक्स लिमिटेड, ये ऑलरेडी एक लिस्टेड कंपनी है और इसका अभी स्टॉक प्राइस जो चल रहा है वो 85.52 रुपीस का चल रहा है। और लास्ट 1 ईयर में अगर आप रिटर्न्स देखोगे तो अराउंड 69% जो है रिटर्न्स दिए हुए इसकी पेरेंट कंपनी ने। लेकिन अभी जो है इसकी सब्सिडरी कंपनी का आईपीओ आने वाला है जिसकी हम बात करने वाले हैं, तो उसका नाम है Yasons Chemex Care Limited. और ये जो है ये सब्सिडरी कंपनी 2017 में एस्टेब्लिश हुई थी और इनके दो प्रोडक्ट लाइन से, एक तो एफएमसीजी प्रोडक्ट का जो ये मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, दूसरा आईएमसीजी प्रोडक्ट्स का मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो आईएमसीजी प्रोडक्ट्स के अंदर दोस्तों हम बात करें तो डाइस एंड पिगमेंट्स का जो है ये मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, जिसका इस्तेमाल टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर, पेंट इंडस्ट्री के अंदर, एफएमसीजी इंडस्ट्री के अंदर और भी एक दो इंडस्ट्रीज है जिसके अंदर जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी जो इनकी प्रोडक्ट लाइन है दोस्तों वो है एफएमसीजी, जहां पे ये जो है हेयर ऑयल का जो है मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। इसके अलावा परफ्यूम, डिओड्रेंट्स और हैंडमेड सोप्स। तो इनका PLXO करके एक ब्रांड है जिस ब्रांड के अंदर जो है इनका मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। तो दोस्तों ये तो हुई बिजनेस लाइन की बात, लेकिन अगर हम फाइनेंशियल्स की बात करें तो उससे पहले इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि हम इसकी जो पेरेंट कंपनी है उसके फाइनेंशियल्स देख ले, क्योंकि हमेशा पेरेंट कंपनी जो फाइनेंशियल्स अगर अच्छे होंगे तो ही हम सब्सिडरी कंपनी पे रिलाई कर सकते हैं कि उसके फाइनेंशियल्स भी अच्छे हो सकते हैं। तो पेरेंट कंपनी के अंदर अगर आप देखोगे तो इनका टोटल सेल्स जो है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है, लेकिन अगर आप मार्च 2023 के अंदर देखोगे तो ये सेल्स में जो है हमें डिक्रीज देखने को मिल रहा है। वहीं इनका नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो नेट प्रॉफिट भी लगातार इंक्रीज हो रहा है, लेकिन मार्च 2023 में जो इनका नेट प्रॉफिट है 3.81 करोड़ का, उसमें से 6 करोड़ का इनका जो ऐसा इनकम है जो कि अदर इनकम है, जो कि इनके मेन बिजनेस से नहीं आया हुआ, लेकिन वो अदर इनकम है। तो ये एक कंसर्न वाला फैक्टर हमें देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हालांकि इनकी जो बोरोइंग्स है अगर आप देखोगे तो 10 करोड़ है और सामने जो इनका नेटवर्थ है share capital plus reserve surplus वो अराउंड 30 करोड़ के आसपास है। तो बोरोइंग्स जो है कम है नेटवर्थ से। और प्रमोटर होल्डिंग की बात करें यहाँ पे तो दोस्तों प्रमोटर होल्डिंग जो है 61% की है। और यहाँ पे जो है एक पॉजिटिव फैक्टर ये कि यहाँ पे प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग जो है इंक्रीज की है। पहले ये 54% के आसपास थी 2-3 साल पहले, अभी जो है ये इंक्रीज होकर 62% के आसपास हो गई है। प्लस जो है स्टॉक ने जो है अच्छे खासे रिटर्न्स दिए है लास्ट 1 ईयर में। तो ओवरऑल जो पिक्चर है हमें यहाँ पे पॉजिटिव देखने को मिल रहा है।
अभी दोस्तों बात करते हैं कि इस कंपनी के अंदर इनके फाइनेंशियल्स की। तो दोस्तों फाइनेंशियल्स में हम बात करें तो मार्च 2020 में जो इनका टोटल रेवेन्यू था अराउंड 19 करोड़ का था, 21 में 18 करोड़ का था और 22 के अंदर जो है ये बढ़ के 26 करोड़ का हो गया। और सितंबर की बात करें, अराउंड सितंबर में इनका जो रेवेन्यू है अराउंड 15 करोड़ के आसपास का है। मतलब ये अनुमान लगाया जा सकता है कि मार्च 2023 तक अराउंड इनका 30 करोड़ के आसपास का जो है इनका रेवेन्यू रहा होगा। और अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो 1 करोड़ से ये बढ़ के इनका जो प्रॉफिट है ये सितंबर में 2 करोड़ 68 लाख हो गया था। प्रॉफिट भी लगातार इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे बोरोइंग्स भी अगर हम देखें तो बोरोइंग्स भी जो है वो भी इंक्रीज हो रही है, हालांकि नेटवर्थ भी अच्छा खासा इनका इंक्रीज हो रहा है। तो फाइनेंशियल्स में दोस्तों हमें सिर्फ रेवेन्यू जो है उसमें थोड़ा ग्रोथ हमें कम देखने को मिल रहा है। और दूसरी चीज़ ये कि हमने देखा कि इनकी जो पेरेंट कंपनी है उसमें भी जो है उस बार 2023 के अंदर जो है इनका ग्रोथ कम था। तो ओवरऑल दोस्तों ये अगर एक साल के अंदर ऐसा कुछ ग्रोथ कम देखने को मिल रहा है तो उसमें बड़ा कोई कंसर्न फैक्टर नहीं है। ये अप एंड डाउनफॉल जो है वो हर कंपनी में आते रहते हैं, तो उसमें कोई भी बड़ा इशू नहीं होना चाहिए। अभी दोस्तों बात करते हैं वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से। तो वैल्यूएशन में दोस्तों इनकी अगर हम पीयर कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ पे 3-4 कंपनी निकल के आ रही है। पहली है माइचक्रा केमिकल, सेकंड है मेघमणि ऑर्गेनिक्स, थर्ड कीरी इंडस्ट्रीज और फोर्थ है उशंती कलर केम लिमिटेड। तो दोस्तों जिस प्राइस पे कंपनी आईपीओ लाने वाली है वो 40 रुपीज का जो है प्राइस है और यहाँ पे जो ईपीएस इनका निकल के आ रहा है वो है 1.38 का। एज ऑन अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 1.38 का जो इन्होंने ईपीएस दिया हुआ है वो वेटेड एवरेज ईपीएस नहीं है, लेकिन इनका जो मार्च 2022 के अंदर जो है इनका 1.38 का ईपीएस है, वेटेड एवरेज ईपीएस है वो 1.12 का है। तो दोस्तों 40 डिवाइड बाय अगर हम 1.38 करेंगे तो यहाँ पे 29 का जो है प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है। और सामने दूसरी कंपनीज का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो भी चेक कर लेते हैं कि वो कैसा है। तो जैसे माइचक्रा केमिकल्स का जो है 20.63 का है, मेघमणि ऑर्गेनिक्स का 8.89 का है, कीरी इंडस्ट्रीज का काफी ऊपर है अराउंड 175 है और उशंती कलर केम का जो है 930.93 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है। तो इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो कहीं ना कहीं इसके जो कंपटीटर्स है उसके आसपास का इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है। वहीं return on net worth average है 11.3 का, हम अच्छा या बुरा नहीं कह सकते, एक एवरेज रिटर्न ऑन net worth है। मेघमणि का काफी अच्छा खासा है 21.39 का जो है रिटर्न ऑन नेटवर्थ है मेघमणि का। तो ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे वैल्यूएशन और ये जो है सस्ता हो सकता था और ये थोड़ा अगर इसको और इसका कम प्राइस जो है कम होता, अराउंड 30 या 35 रुपीज़ के आसपास होता, तो और ये जो है अट्रैक्टिव हो सकता था। हालांकि यहाँ पे जो वैल्यूएशन हमें देखने को मिल रहा है वो एक फेयर वैल्यू पे जो है कंपनी IPO लाते हुए देखने को मिल रही है। अभी दोस्तों बात करते हैं कि IPO details की, तो IPO date जो है 24 जुलाई का रहेगा। ये 24 जुलाई को IPO आने वाला है, 26 जुलाई को ये जो है IPO close हो जाएगा। फेस वैल्यू जो है 10 रुपये प्रति शेयर और IPO का जो प्राइस है वो 40 रुपीज़ पर शेयर का रहेगा। लॉट साइज जो है 3000 शेयर्स का रहने वाला है और पूरा का पूरा जो है ये फ्रेश इशू रहेगा, जो कि अमाउंट है 20.5 करोड़। इसका लिस्टिंग NSE SME पे रहने वाला है और इसके अलॉटमेंट जो है 31 जुलाई तक हो जाएगा, रिफंड आ जाएगा 1 अगस्त तक और 2 अगस्त तक आपके डीमैट अकाउंट में शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे। लिस्टिंग डेट जो रहने वाला है इसका 3 अगस्त का रहने वाला है। और अगर रिटेल कैटेगरी में बात करें तो 50% ऑफ the shares allocate किए जाएंगे और अदर कैटेगरी में 50% ऑफ the shares allocate किए जाएंगे। रिटेल कैटेगरी में मिनिमम जो है आप 3000 शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हो और जो अमाउंट रहेगा वो 1,20,000 रुपये रहने वाला है। और HNI category में 6000 शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हो, उसमें 2,40,000 रुपये अमाउंट जो है रहने वाला है। अभी दोस्तों बात करते हैं कि क्या मैं इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर अप्लाई नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों पहली चीज़ ये कि इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो 1990 से उनका बिजनेस है, आज मतलब 30 साल से भी ज़्यादा हो गए उनके बिजनेस को। हालांकि ये कंपनी 2017 में एस्टेब्लिश हुई है, लेकिन पेरेंट कंपनी का भी एक सिमिलर लाइन ऑफ बिजनेस है जो कि इस कंपनी का है। तो ओवरऑल इनको बिजनेस का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा खासा है, प्रमोटर्स को बिजनेस का एक्सपीरियंस अच्छा खासा है। प्लस फाइनेंशियल्स भी हमने देखा कि 2000 जो पेरेंट कंपनी के फाइनेंशियल्स है 2023 में, वहाँ पे थोड़ा सेल्स में डिक्रीज देखा था, लेकिन ओवरऑल फाइनेंशियल्स हमें यहाँ पे जो है पॉजिटिव ही देखने को मिल रहे हैं। वहाँ पे बॉरोइंग्स पे अगर हम देखेंगे तो ओवरऑल कम है। वैल्यूएशन अगर ये कम करते तो ऑफकोर्स ये एक अट्रैक्टिव IPO बन सकता था। और दूसरा चीज़ ये कि दोस्तों अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो अगर आप एग्रेसिव इन्वेस्टर हो या फिर एग्रेसिवली आप इसमें प्ले करना चाहते हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो थोड़ा रिस्क लेके। लेकिन अगर आप सेफ ट्रेडर हो या सेफ इन्वेस्टर हो तो फिर दोस्तों आप इसको रेस्पॉन्स देखना कि इस IPO का रेस्पॉन्स कैसा मिल रहा है, उसके बाद ही अपना डिसीजन लेना। एक अच्छा खासा रेस्पॉन्स मिल जाता है, ओवर सब्सक्राइब ये IPO हो जाता है, तो ही फिर जो है दोस्तों आप अपना इसमें जो है पैसा निवेश करना, अदरवाइज फिर जो है आप इसको इग्नोर भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये मेरा एनालिसिस था, लेकिन आप जो है अपना एनालिसिस जरूर कर लेना और उसके बाद ही डिसाइड करना कि आपको इसमें अप्लाई करना है या नहीं करना है। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।